गांधी परिवार के चुराग राहूल गांधी और उनकी बहन प्रियांका गांधी को कहानियां भी इटली रोम और फ्रांच वाली ही पसंद है और दो और गांधी परिवार कहानी सुनता और सुनाता भी है तो इटली और फ्रांच की जैसा प्रियांका गांधी ने किया प्रयाग राज के दौरे पर प्रियंका ने ट्विट कर लिखा स्वराज भवन के आंगर में बैठे हुए वो कमरा दिख रहा है जहां मेरी दादी का जन्म हुआ रात को सुलाते हुए दादी मुझे जोन आफ आर्क की कहानिया सुनाय करती थी आज भी उनके शब्द दिल में गुंसते हैं कहती थी निडर बनो सबच्छा होगा पहली बार में प्रियंका की ये शब्द बहुत भावुक लगते हैं लेकिन जरा हकीकत जानिये और जरा प्रियंका से पूछे की चुनाव से पहले स्वराज भावन का ये आंगन उन्हें क्यों याद नहीं आया पूछे कि इससे पहले प्रियंका सी स्वराज भावन में कितनी दफा आई अगर दादी के शब्द उनके कानों में गूँचते हैं तो कम से कम चुनाव से पहले साल में एक बार भी स्वराज भवन का दर्शन ही कर लिया करती अब आईए उस कहानी पर जिसका जिक्र प्रियंका ने किया है जोन आफ अर्क फ्रांस के एक किर्दार है फ्रांस की विरांगना भी कहा जाता है उन्हें रोमन कैतोलिक चुर्च का संत माना गया उनकी बहादुरी के किस्से दुनिया भर में मशूर है उन्होंने एक सपना देखा था कि इंग्लैंड के कबजे से एक दिन फ्रांस आजाद होगा और ऐसा हुआ अब प्रियंका और गांधी परिवार से एक सवाल है क्या वो अपने देश की जासी की रानी को भुला देंगे क्या वो जोन आफ आर्क की जगा जासी की रानी की कहानी को सुनना पसंद नहीं करेंगे जहासी की रानी को भी यकीन था कि एक दिन हिंदुस्तान आजाद होगा और इसी आजादी के लिए उन्होंने अपना रक्त बहा दिया लेकिन प्रियंका गांधी को कहानिया भी सुनने को मिलती थी तो जोन ओफ अर्ग की अपने भाशनों में प्रधान मंतरिक प्रेमचन्द की कहानिया सुनाते हैं अपने देश और अपने पर्देश की कहानिया सुनाते हैं लेकिन कॉंग्रेस ठीक इसके उलट करती है क्या कॉंग्रस अपने देश को कम आगती है या अपने देश के विरों को नजर अंदाज करने की अदा कॉंग्रस के जीन में है जोन आफ अर्क को नेपोलियन फॉलो करता था तो क्या अपने पोलियन को फॉलो करेंगे प्रियंका देश के इतिहास को जिसने भी नजर अंदाज किया वो मिट गया क्या प्रियंका और कॉंग्रिस यही गलती कर रही है स्वच्च भारत भियान पर अगर मैंने इतना बल दिया है तो उसके पीछे देश की बेहन बेटियों की गरीमा है उनका सम्मान है साल 2014 में जब आपने मुझे प्रदान सेवक का दाईत्व समपा उस समय लाल किले से मैंने देश की बेहन बेटियों को इस अफमान और पिड़ा से मुक्ति दिलाने का संकल्प लिया उस समय आपने भी देखा होगा कि जो पहले सत्ता में थे उन्होंने कैसे कैसे मेरा मजाक उड़ाया था नजाने मुझे क्या क्या कहा गया कितनी आलोचना की गई यह कैसा प्रदान मंत्री है लान के लिए से टॉइलेट की बात करता है मेरी सोच और समझ को लेकर अपमान जनक टिपनियां भी की गई थे साथियों यह टिपनि करने वाले या तो वो लोग थे जिनको बेहनों की पीड़ा की परवाई नहीं थी मुझे इस पीड़ा की जानकारी भी थी और करोडो बेहन बेटियों की परवाई भी है और इसलिए मुझे सोने का चमच लेकर के पैदा हुए लोगों के तंच कभी नहीं चूपते मेरा अपमान वो करते रहें लेकिन करोडो बेहन बेटियों को सम्मान की जिन्दगी इजगर ये कैसे मिले जल्जे सथ कैसे मिले इस बात को मैंने मन में ठान के रखा है और जी जान से उसके लिए जुटा हुआ गैस का कनेक्शन आपको मालूम होगा कॉंग्रेस के जमाने में 2013 में जब चुनाव की चर्चा चल रही थी तब कॉंग्रेस ने वादा किया किया था नव सिलेंडर देंगें कि बारा सिलेंडर देंगें किया था न और उन्होंने गोशना कि थी कि अगर उनका प्रधान मंत्री बनेगा तो बारा सिलेंडर देंगें भायों बैनों पार्लामेंट के मेंबर को 25 कुपन देते थे गैस की और वो साल भर में 25 परिवारों को अबलाइज करता था और उसके लिए लोग बेचारे लाइन लगा के खड़े रहते थे कि मुझे ज़रा गैस का एक कुपन देदो मुझे गैस का चुला लेना है गैस का कनेक्शन लेना है ये इनका राज करने का तरीका था भायों बैनों देश में 55 प्रतिशत घरों में ही गैस का कनेक्शन पहुँचा था 65 साल में 55 प्रतिशत कितना कि आपको आंकड़े याद रखने पड़ेंगे तभी तो उनका हिसाब मांगोगे ना 65 साल में 65 साल में मोधी ने 4 साल में 90 परसंट गरों में गैस का चुला दे दिया कि अब मुझे बताइए इनको परेशानी है कि ये माताए बेहने मोधी मोधी क्यों करती है अरे नामदार आप तो सुने का चमच ले करके पैदा हुए हो जब लकडी का चूला जला करके खाना पकाते हैं तो घर में जो धुआ होता है एक मां के शरीर में 400 सिगारेड का धुआ जाता है 400 सिगारेड का और घर में जो छोटे छोटे बच्चे खेलते हैं वो बच्पन में ही बिमारी के शिकार हो जाते हैं और यह मोदी हैं सोने का चमच ले करके पैदा नहीं हुआ था उसने गरीब मां को लकडी का चूला जला करके दूए के बीच खाना पकाते देखा था उसे उस मां का दर्द मालूम था और उसलिए इसलिए उसने आ करके देश के 90 प्रतिशत घरों में गैस का चूला पहुचा दिया क्योंकि मेरी मां उस धूए के मुसीबतों से मुक्त हो जाए और बच्चों को अच्छा खाना खिलाए पाए हाँ अनंतनाग अर्जुमाना जी आप तो रमजान का महिना चल रहा है तो बहुत सुबे तीन बजे उटकर के खाना पकाना पड़ता होगा और लक्री का चुला गया और गैस का चुला आया तो पहले में बहुत बड़ा फरक आया होगा हाँ बताई यह कि पहले की मुकाबले में आज बहुत ही ज़्यादा परकार आहा है क्योंकि जो हमारा टाइम बच्टा है पहले बच्चा हम जब आलस चुला जलाते थे तो बच्चे आगी तरुब जाते हैं वो खत्रा रहता था बरतन साफ करने में भी बहुत जादा टायम जाता था वोई बच्चा आगर बीमार पड़ता था उसको हास्पिटल ले जाते थे उसमें सारा दिन चला जाता था जिसमें हम एक दिन का मतब एक टाइम का खाना भी पकानी पाते थे अब जबके उचवाला भी जास हमाारे घर में यह है इसे हमें बबहुत सहलाते हो के रमज़ान के महीने में तो बहुत ही जादा अब हम सुँढ़ी हूटके पांद्रा मिनट आदा गंटा पहली ही खाना पका सकते हैं और साहरी में न का सकते और बच्चों को भी खिला सकते हैं सब। लुए एड़ोष पोड़ोष में सारे मुस्लिम परिवार है और मेरे सारे दोध भी मुस्लिम बच्चे ही थे सब जब मैं बच चोटा था और मैं देखता था कि रम्जान महिने में उनके घर में बड़ी तकलीफ होती थी तो उनको घर में सुबह तीन बजे उनकी माता को उठना पड़ता और तीन बजे से वह खाने की त्यारी करते हैं ताकि रोजा शुरू होने से पहले सारा काम हो जाता है मैं मानता हूँ अब गैस सिलिंडर आने के कारां यह जो माता हो बेहनों के ऐसे अवसर पर तकलीफ होती ही बहुत कठीनाईयों से मुक्ति लिए आपके यहां तो मौसम का भी मार रहता है लगड़ी गीली ही रहती है आपके यहां तो वह तो और दिक्केत चरती होगी है पिति पूरा दिन रोजा अब्री में चाली को मत जानी हяла सोवाश सेहीं के सारे कर में मसलसर घ्रुटां पड़ाता थैंझारि बहुत परिशानी भी हो जाती थी बच्चों को समभालना यहां ते खाना पकाना सर्थ